किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है, कैलेंडर हमेशा तारिक बदलता रहता है, मगर एक दिन एक तारिक AC भी आती है, जो कैलेंडर बदल देती हैं। इसलिए जिन्देगी में सब्र रखे, वक्त हर किसी का आता है, बस मेहनत करते रहें। मैं प्रिया, आप सभी का सौगत करती हूँ, आपके अपने कामवले AC यूटिप चानल पर। दोस्तों इस चानल के माद्धम से मैं आपके लिए नए नए जॉब की अपडेट लेके आते हैं। आज मैं फीर से एक नए जॉब अपडेट के साथ आई हूँ, आज का जॉब पेशन केर की गाज़े अबाद में है। इस जॉब के लिए आप कहीं से भी अपलाए कर सकते हैं। ये जॉब 24 आर्ज की हैं, मेल फीमेल कोई भी अपलाए कर सकता है। इस जॉब के लिए आपको सालरे 18-20,000 तलग मुलती है। इस जॉब के लिए आपको थोड़ा पड़ा लिखा होना जरूरी है, क्योंकि पेशन केर का जॉब काफी जिम्मेदारी वाला काम होता है। इस जॉब में आपको पेशन का पूरा ध्यान रखना होता है। क्योंकि पेशन बहुत अलग-अलग टाइप के होते हैं जैसे कि बीमार, घायल, विकलांग या फिर कोई पेशन काफी लंबे समय से बीमारी से लड़ते रहते हैं। सबी पेशन का सबाव काफी अलग होता है, कोई ज़्यादा चीट-चेड़े सबाव के होते हैं, तो कोई बहुत ही शांतिस सबाव के, तो किसी-किसी की यादश कम हो जाती है। इस जॉब में आपको पेशन का ध्यान रखना है, उनके related सारे काम करने हैं, पेशन को उठने-बेटने या फिर जयानने फिरने में मदद करना है, उनको time to time खाना खिलाना, वक्त पर दवाई देना, पेशन को अगर किसी चीज की allergy है, तो उसका ध्यान रखना, अगर पेशन विलचेयर पर है तो उन्हें बाहर garden में घुमाना, अगर डॉक्टर ने छोटी मोटी कोई exercise बताई होगी, तो आपको पेशन से करवानी होती है, आपको इस जॉब में हमेशा चोकरना रहना पड़ता है, क्योंकि बहुत से पेशन आदी रात को नीम में जग जाते हैं, उनक कभी ज़्यादा ज़्यादा पड़ी तो पेशन को डॉक्टर के पास लिख की जाए, या फिर डॉक्टर को कॉल करके पेशन की स्थिति के बारे में बताए, यह सब काम आपको पेशन केर की जॉब में करने होते हैं, अगर आपको यह जॉब करनी है, तो हमें कमेंट बॉक् करें इस जॉب के लिए आप कहीं से भी अप्लाय कर सकते हैं इस जॉब कोisher करते लग आपके पास आधार कार्ड बन कार्ड जिया कोई भी आईडी फूर्फ होना ज़रूरी है इस चैनल पर सभी josh free of cause में होते इसके लिए आपको कुछ भी पैसे भरने की जरूरत नहीं होती है इसलिए जल से जल इस चानल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम आपके लिए इसी नए नए जॉब की अपडेट लेके आते हैं आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू बाई